स्वागत है आपका मेरे नए व्लॉग में और यहाँ हम लोग JAL Mahal आ गए हैं हैंडीक्राफ्ट मार्केट से निकल के। और यहाँ पर हम लोगों को सबसे पहले पानी के batashe का एक स्टॉल मिलता है या panipuri या पतासी जो भी आप कहते हो। पर एक चीज़ हम लोगों ने देखी, यहाँ पर जो batashe थे वो बहुत <laughs> महंगे थे। मतलब हमारे यूपी में ऐसे ही अगर आप बहुत अच्छे स्टॉल से ना खाओ तो दस के छः या दस के पाँच मिल जाते हैं। लेकिन यहाँ पर ये ट्वेंटी के सिक्स मिल रहे थे <laughs> तो हम लोगों ने लेकिन फिर भी इंजॉय किया और मज़ा आ गई खा के। इसके बाद हम लोग इस साइड पे दूसरे जहाँ पर JAL Mahal था उस साइड पे आते हैं और वो सामने देखिए JAL Mahal दिख रहा है। JAL Mahal में अंदर जाना अलाउ नहीं था और वो केवल रॉयल फैमिली के लिए अलाउ होता है, ऐसा वहाँ पे कह रहे थे सब लोग। और JAL Mahal अपने आप में मतलब बहुत ही सुंदर सा, आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है मतलब पानी के बीचों बीच। और ये मानसागर झील में स्थित है और इसके किनारे वो सब देखिए आप अरावली पहाड़ियाँ हैं। और अरावली पहाड़ियों के गर्भ में स्थित है, झील के बीचों बीच है, इसीलिए इसको आई बॉल भी कहते हैं। इसको वाटर पैलेस भी कहा जाता है। इसका निर्माण सबसे पहले 1699 में करवाया गया था सवाई प्रताप सिंह जी द्वारा। और फिर इसको ये जो आप मानसागर झील देख रहे हो ना, ये जो पानी ये पूरा देख रहे हो, इसको 1799 में जय सिंह द्वितीय द्वारा मतलब पूरा कंस्ट्रक्ट करवाया गया था और इसमें ये जो पानी वगैरह है ये फिल करवाया गया था। कुछ लोग कहते हैं कि आ, आ, माधो सिंह ने इसको बनवाया था, माधो सिंह प्रथम ने, और कुछ लोग कहते हैं कि सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था, तो वो तो अलग-अलग गाइड बता रहे थे। और अगर आप विकिपीडिया पे भी सर्च करोगे तो भी आपको अलग ही अलग मिलेगा, तो वो अपने अपने लोगों का मत होता है। इसके बाद ही हम लोग पूरे बाज़ार में बाज़ार में आ जाते हैं। देखो यहाँ पर ये जो जयपुरी वाली जो स्टाइल की जूतियाँ रहती हैं वो मिल रही थी, बहुत सुंदर सुंदर बैग्स मिल रहे थे। और देखो पूरी मार्केट मतलब अच्छे लग रहे थे बैग, लेकिन यहाँ पर ये जो जितने भी बैग आप देख रहे हो ये हमारे यूपी में मिल जाते हैं, लेकिन ये जो एक ब्लैक कलर का बैग था, इस टाइप के बैग बहुत रेयरली देखने को मिलते हैं, तो ये बैग बहुत अच्छा लग रहा था, तो हम लोगों ने इसके दो आ, ये वाले ब्लैक जो थे वो दो खरीद लिए। ये जो हाथ पे मैंने पकड़ा हुआ है, मम्मी चेक कर रही हैं कि ज़िप वगैरह ठीक है। और फिर ये दो बैग हम लोगों ने ले लिए थे। इस टाइप के जो पीछे लगे हुए हैं वो हम लोगों को यहाँ पे ऑलरेडी मिल जाते हैं, पर ये वाला कुछ नया लग रहा था देखने में। ये साड़ी वगैरह सब पे जाएगा तो बहुत अच्छा लग रहा था। इसके बाद यहाँ पर ये देखो बहुत सारी सामान आ, मतलब वॉल डेकोर के लिए बहुत कुछ था। पेन थे वो जो जयपुरी वाले पेन नहीं जो मिरर वगैरह से डेकोरेटेड रहते हैं वो वाले पेन्स भी थे। और।
और यहाँ खाने पीने में कमरक और चना ज़ोर गरम मिल रहा था, जो कि मैंने भी खाया था और अच्छा था, वो बहुत टेस्टी बनाया था दीदी ने। फिर इसके बाद यहाँ पर जो वहाँ जयपुरी स्टाइल की मतलब राजस्थानी कॉस्ट्यूम में फ़ोटो शूट था तो मम्मी और दीदी लोगों ने वो करवाया था। देखो वो लोग तैयार भी हो रहे हैं, इसके आगे वो लोग अभी फ़ोटो शूट भी करवाएँगे। और भी चीज़ें यहाँ पर हैं, सामान मतलब मिल रही थी। और देखो जूतियाँ यहाँ बहुत अच्छी अच्छी मिल रही थी, थ्री हंड्रेड रुपीज़ में और टू फिफ्टी में भी बहुत सारी थी, अच्छे डिज़ाइंस की थी। मतलब अगर आप ट्रेडिशनल ज़्यादा पहनते तो उनके साथ चलने वाली। लेकिन बस यहाँ पर जो मिल रही थी वो मजबूत कम लग रही थी, मतलब जैसे हल्की फुल्की टाइप की थी तो लॉन्ग लास्टिंग नहीं दिख रही थी वो, पता नहीं क्योंकि मैंने ट्राई नहीं किया तो नहीं बता सकते, लेकिन वो मजबूत कम थी। और फिर इसके बाद ये देखो यहाँ पर सब लोग तैयार होते हुए जयपुरी कॉस्ट्यूम में फ़ोटो शूट के लिए, और उन्होंने इतनी देर ऑलरेडी कर दी थी, मतलब भीड़ इतनी ज़्यादा उनके में हो गई थी। थे तो बहुत सारे, लेकिन पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा उनके में भीड़ हो गई एकदम से। और ये देखो दीदी फ़ोटो शूट करवाते हुए कितनी अच्छी लग रही हैं। और एक और दीदी भी हैं अभी, उन्होंने भी फ़ोटो शूट, ये देखो दीदी ने अपना वो टर्बन वगैरह अच्छे से बंधवा के फ़ोटो शूट कराया था और मम्मी ने भी करवाया था। ये मैं यहाँ पर गोल गोल घूमते हुए मैं वीडियो बना रही थी तो मैंने नहीं करवाया। इसके बाद आ, हम ये नीचे के साइड उतर के यहाँ पर मछलियाँ भी थी बहुत सारी, और लोग वो आटे की गोलियाँ और वो सारी चीज़ें डाल के उनको खिला पिला रहे थे। देखो ये देखो कितनी सारी मछलियाँ हैं यहाँ ब्लैक ब्लैक कलर की, और लोग खिला रहे थे। फिर ये JAL MAHAL के इनसाइड वाला तो हम लोग अलाउ ही नहीं था तो जा नहीं पाए, लेकिन ये देखने में बहुत अच्छा लग रहा था, सुंदर सा था ये देखो। और फाइनली बस इतना यही सब देखते हुए हम लोग अब आगे दूसरी जगह जाने वाले हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना, और तब तक के लिए बाय बाय। और अगला व्लॉग देखना मत भूलना, क्योंकि अब हम लोग जा रहे हैं खजाना महल।